तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपने डेस्कटॉप पे आ जाना है और दोस्तों यहाँ पे आपको विंडो आर करना है। विंडो आर करेंगे तो ये रन कमांड खुल जाएगा और यहाँ पे आपको ये कमांड टाइप करनी है, क्लीन मैनेजर। देखिए कुछ इस तरीके से बिल्कुल यही लिखना है आपको। और यहाँ पे देखिए सी ड्राइव खुल जाएगा, यहाँ पे आपको इसको ओके करना है। ओके करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं। दोस्तों इसमें सारे ऑप्शन को चेक करना है सिवाय रिसाइकल बिन को छोड़ के। इसको छोड़ के आपको सबको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे सिस्टम क्लीन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से इसको ओके कर देना है। तो ये देखिए जितनी भी फालतू की फाइलें हैं वो सब डिलीट हो रही हैं। एक बार फिर से यही करना है, रिसाइकल को छोड़ के सबको टिक कर लेना है आपको यहाँ पे। और इस तरीके से क्लिक करने के बाद इसको यहाँ से ओके कर देना है और यहाँ डिलीट फाइल्स पे क्लिक कर देना है। तो ये देखिए आपकी सिस्टम की जितनी भी unnecessary फाइल हैं ये सभी डिलीट होने लग जाती है और कुछ ही सेकंड में आपका सिस्टम एकदम क्लीन हो जाएगा और इसकी परफॉर्मेंस में कुछ आपको सुधार देखने को मिलेगा। दोस्तों इसके बाद यहाँ पे एक कमांड और है, यहाँ पे आप फिर से विंडो आर करेंगे और यहाँ पे आप ये प्री फैच फाइलों को भी डिलीट कर सकते हैं और यहाँ से इसको ओके करेंगे और यहाँ पे हम कंटिन्यू करेंगे और इन फाइलों को कंट्रोल ए करके यहाँ से शिफ्ट के साथ डिलीट कर लेंगे। तो ये फाइलें डिलीट हो जाती है दोस्तों। इसके बाद यहाँ पे एक कमांड और है जिसे हम टेम्प कहते हैं। तो यहाँ पे टेम्प फाइलों को भी कुछ इस तरीके से हम डिलीट कर लेंगे और यहाँ से इसको इस तरीके से डिलीट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हमारे सिस्टम के अंदर की जितनी भी हैं फाइलें जो हैं, जो आपके सिस्टम की परफॉर्मेंस को हैंग करती हैं, वो सब डिलीट हो जाएंगी। और ये एक बार आपको परसेंट लगा के डिलीट करना है, एक बार बिना परसेंट लगा के टेम्प लिखना है और इसको कुछ इस तरीके से डिलीट कर लेना है। और ये देखिए देखते देखते सारी फाइलें डिलीट हो चुकी हैं। और अब दोस्तों देखिए आप यहाँ पे इस परफॉर्मेंस में थोड़ा सा सुधार देख सकते हैं। आप यहाँ पे कुछ भी ओपन कीजिएगा तो देखिए कितनी फास्ट तरीके से ये ओपन हो जाएगा। तो ये आपकी सिस्टम की परफॉर्मेंस को बढ़ा देता है। ये देखिए कुछ इस तरीके से।